आप देख रहे हैं Anokha post. समस्तीपुर मंडल के 16 रेलवे स्टेशनों पर अब टिकट बुकिंग एजेंट अनारक्षित टिकट बनाएँगे। टिकट बुकिंग एजेंट बहाली के लिए पूर्व मध्य रेल के समस्तीपुर मंडल ने आवेदन आमंत्रित किया है। तीन साल के कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब के लिए आवेदन फॉर्म रेलवे की वेबसाइट पर उपलब्ध है। कोसी और सीमांचल क्षेत्र के पाँच स्टेशन सोनवर्षा, कचहरी, बदलाघाट, बुधमा, जानकी नगर और कृत्यानंद नगर पर भी टिकट बुकिंग एजेंट की नियुक्ति के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है। इसके अलावा समस्तीपुर मंडल के इमली, थलवारा, आदापुर, मटावल, मोहम्मदपुर, भैरवगंज, वाल्मीकि नगर रोड, सिमरा, जुब्बा साहनी, पंडौल और गाढ़ा स्टेशन पर भी टिकट बुकिंग एजेंट तैनात किए जाएँगे। एजेंट को अनारक्षित यानी कि जनरल टिकट बनाने के एवज में कमीशन मिलेगा। एक से पंद्रह हजार रुपये तक की आरक्षित टिकट बिक्री पर पंद्रह प्रतिशत से कम यानी कि पंद्रह हजार एक से पचास हजार की बिक्री पर बारह प्रतिशत और पाँच हजार एक से एक लाख रुपए बिक्री पर नौ प्रतिशत और एक लाख से अधिक टिकट बिक्री पर चार प्रतिशत कमीशन राशि मिलेगा। नियुक्ति की अंतिम तिथि 18 दिसंबर 2020 निर्धारित की गई है। समस्तीपुर मंडल के वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक ने बताया है कि 16 स्टेशनों पर स्टेशन टिकट बुकिंग एजेंट की नियुक्ति के संबंध में पत्र जारी किया गया है। पत्र के मुताबिक स्टेशन टिकट बुकिंग एजेंट नियुक्ति के अंतिम तिथि 18 दिसंबर 2020 को निर्धारित की गई है। नियुक्ति के लिए आवेदन पंजीकृत डाक, कोरियर, साधारण डाक या हाथों हाथ अंतिम तिथि तक जमा किया जा सकता है। आवेदन मंडल रेल प्रबंधक वाणिज्य पूर्व मध्य रेल समस्तीपुर कार्यालय के प्राप्ति अनुभाग में जमा करना होगा। आवेदन फॉर्म रेलवे की वेबसाइट पर उपलब्ध है। स्टेशन टिकट बुकिंग एजेंट की नियुक्ति तीन साल के लिए होगी। आवेदन के साथ आवेदक को चरित्र प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र और अभिप्रमाणित फोटो सहित मांगे गए तमाम कागजात देने होंगे। समस्तीपुर मंडल के डीसीएम प्रसन्न कुमार ने कहा है कि मंडल के 16 स्टेशनों पर स्टेशन टिकट बुकिंग एजेंट की नियुक्ति के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है। वहीं आपको बता दें कि स्टेशन बुकिंग एजेंट में आवेदन करने के लिए मैट्रिक पास होना अनिवार्य है। मैट्रिक पास बेरोजगारों को रोजगार का मौका देने का इसे मौका कहा जा सकता है, लेकिन रेलवे ने यह स्पष्ट कर दिया है कि आवेदक से लिखित में सरकारी और गैर सरकारी विभाग या स्टेशन बुकिंग एजेंट नहीं होने का लेने के बाद ही नियुक्ति की जाएगी। मतलब साफ है कि नौकरी पेशा को स्टेशन बुकिंग एजेंट नहीं बनाया जाएगा, जो कहीं स्टेशन बुकिंग एजेंट हैं उसे भी नहीं बनाया जाएगा। Station ticket booking agent railway की सरकारी नौकरी के हकदार नहीं होंगे। भारतीय रेल के पायलट प्रोजेक्ट के तहत स्टेशन टिकट बुकिंग एजेंट की नियुक्ति होगी। नियुक्ति ठेके पर आधारित होगी। वहीं आपको बता दें कि बिक्री हुए टिकटों का स्टेशन टिकट बुकिंग एजेंट को हर रोज हिसाब देना होगा। स्टेशन टिकट बुकिंग एजेंट वर्तमान बुकिंग काउंटर से टिकट जारी करेंगे।